हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल वेद एकेडमी में। आज की वीडियो में हम class 11th lesson 1 a portrait of a lady के all important question answers के बारे में स्टडी करेंगे। तो आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जो भी न्यू अपकमिंग वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। A portrait of a lady का मतलब होता है एक महिला की तस्वीर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप चाहें तो प्रॉपर तरीके से स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं या आप नोट डाउन बना सकते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, the three phases of the author's relationship with his grandmother before he left the country to study abroad. विदेश जाने के लिए देश छोड़ने से पहले लेखक के अपनी दादी माँ के साथ संबंधों के कौन-कौन से तीन चरण थे वो हमें बताने हैं, फेस बताने हैं तीन। पहला है हमारा, in the first phase as a child the author enjoyed the grandmother's company very much. पहले चरण में एक बच्चे के रूप में लेखक ने अपनी दादी माँ की जो कंपनी थी, कंपनी यानी आप बोल सकते हैं साथ, उसका काफ़ी ज़्यादा आनंद लिया। She used to bath him, feed him and got him ready for school. जो दादी माँ थी वह लेखक को नहलाती थी, उसे खाना खिलाती थी और स्कूल के लिए उसे तैयार भी करती थी। She even used to accompany him to school and bring him back home. और वह लेखक के साथ स्कूल जाती थी और उसे घर भी वापस लाती थी। In the first phase as a child the author enjoyed the grandmother's company very much. She used to bath him, feed him and got him ready for school. She even used to accompany him to school and bring him back home. Second phase है हमारा, in the second phase both of them went to stay in the city. दूसरे चरण में दोनों शहर में रहने के लिए चले गए। The author went to an English school by bus. जो हमारा लेखक था वह बस से अंग्रेजी स्कूल में जाता था। She was not happy about this. और इस बात से जो हमारी दादी माँ थी वह खुश नहीं थी। However they shared a common room. जबकि वह दोनों कॉमन रूम यानी कि साझा रूम शेयर करते थे, जो एक, एक ही रूम में दोनों रहते थे। सेकेंड फेज है हमारा, both of them went to stay in the city. The author went to an English school by bus. She was not happy about this. However they shared a common room. उसके बाद हमारा थर्ड फेज है, in the third phase the common link of their relationship snapped. The author went to university for higher studies and he was given a room of his own. The grandmother mostly stayed at her room spinning wheel and reciting prayers. तीसरे चरण में उनकी दोस्ती की जो कॉमन लिंक थी वह टूट गई। लेखक आगे की पढ़ाई के लिए विश्वविद्यालय चला गया और उसे अलग रूम दे दिया गया। दादी ज़्यादातर अपने कमरे में घूमती रहती थी और प्रार्थना करती रहती थी। In the third phase The common link of their friendship snapped. The author went to university for higher studies and he was given a room of his own. The grandmother mostly stayed at her room spinning wheel and reciting prayers. तीसरे चरण में उनकी दोस्ती की जो कॉमन लिंक थी, जो कॉमन रूम था, वो शेयर करते थे, वह टूट गई। लेकिन आगे की पढ़ाई के लिए लेखक जो था हमारा, वह यूनिवर्सिटी चला गया, विश्वविद्यालय चला गया और उसे वहाँ पर एक अलग रूम दे दिया गया। दादी ज़्यादातर अपने कमरे में घूमती रहती थी और प्रार्थना करती रहती थी। तो ये तीनों फेज हो गए हमारे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, three reasons why the author's grandmother was disturbed when he started going to the city school. उन तीन कारणों को बताइए जब लेखक शहर के स्कूल में जाना लगा तो उनकी दादी परेशान थी। Three reasons are which disturb the author's grandmother. तीन रीजन जो ग्रैंड मदर को डिस्टर्ब करते थे वो इस प्रकार हैं। At a first reason she could not accompany the author to school. पहली वजह यह थी कि वह लेखक के साथ स्कूल नहीं जा सकती थी। The second reason she could not help the author with his English lessons. दूसरा कारण, दादी लेखक की अंग्रेजी पाठ में मदद नहीं कर सकती थी। She was upset because the author was given music lessons at school. तीसरा चरण यह था कि वह परेशान थी क्योंकि लेखक को स्कूल में संगीत का पाठ पढ़ाया जा रहा था। हमें तीन रीजन बना बताने हैं जिसकी वजह से जो ग्रैंड मदर डिस्टर्ब थी सिटी स्कूल जाने से लेखक के। तो पहला है हमारा she could not accompany the author to school. The second reason, she could not help the author with his English lessons. She was upset because the author was given music lessons at school. उसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन है, three ways in which author's grandmother spent her days after he grew up. तीन तरीके बताइए जब लेखक के बड़े होने के बाद दादी ने अपने दिन काटे उनके जरिए, वो तीन तरीकों के थ्रू। तो पहला है हमारा the first way, she accepted her seclusion when he was grew up. पहला तरीका, उसने बड़े होने पर एकांत स्वीकार कर लिया। जब लेखक बड़ा हो गया तो दादी माँ ने एकांत स्वीकार कर लिया। The second way, she hardly talk to anyone and was spinning wheels. दूसरा तरीका, वह मुश्किल से किसी से बात करती थी और पहिया घुमाती रहती थी, चक्रा घुमाती रहती थी। The third way, she use to feed sparrows. और तीसरा तरीका यह था कि वे गोरैयों को खाना खिलाती रहती थी। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था three ways in which the author's grandmother spend her days after he grew up. तीन तरीके बताइए जब लेखक बड़ा हो गया तो दादी ने अपने दिन कैसे काटे। तो पहला है हमारा she accepted her seclusion when he grew up. वह एकांत उसने अपना स्वीकार कर लिया जब लेखक बड़ा हो गया। She hardly talk to anyone and was spinning wheels. वह मुश्किल से किसी से बात करती थी और उन्होंने पहिया घुमाती रहती थी या चखरा घुमाती रहती थी। She used to feed the sparrows और गौरैयों को खाना खिलाती रहती थी। ये तीन तरीके थे, इनके थ्रू दादी माँ ने अपना टाइम काटा लेखक के बड़े हो जाने के बाद। The odd way in which the author's grandmother behaved just before she died. मरने से पहले लेखक की दादी ने कैसे अजीब बर्ताव किए वो हमें बताने हैं। तो she did not pray that evening. दादी माँ ने उस शाम प्रार्थना नहीं की। She collected the women of the neighbourhood, got an old drum and started to sing. उसने पड़ोस की महिलाओं को इकट्ठा किया और पुराना ड्रम उठाकर गाना बजाना स्टार्ट कर दिया। The next morning she was taken ill. और अगली सुबह दादी माँ बीमार हो गई। After that she decided not to waste any more time talking to anyone. उसके बाद दादी माँ ने किसी से बात करने में ज़्यादा समय ना बर्बाद करने का फैसला लिया। She would pray and tell her beads passed away on her bed peacefully. वह अपने बिस्तर पर मोतियों की जो माला थी उसे शांति से जपने लगी और इस प्रकार वह अपने दिन व्यतीत करने लगी। The odd way in which the author's grandmother behaved just before she died. तो आंसर है हमारा she did not pray that evening. She collected the women of the neighbourhood, got an old drum and started to sing. The next morning she was taken ill. After that she decided not to waste any more time talking to anyone. She would pray and tell her beads passed away on her bed peacefully. उसने उस शाम प्रार्थना नहीं की, यानी कि दादी माँ ने उस शाम प्रार्थना नहीं की। दादी माँ ने पड़ोस की महिलाओं को इकट्ठा कर लिया और पुराने ड्रम उठाकर गाना बजाना स्टार्ट कर दिया। अगली सुबह दादी माँ बीमार हो गई। उसके बाद दादी माँ ने किसी से ना बात करने में अपना समय बर्बाद करने का निर्णय लिया। वह अपने बिस्तर पर मोतियों की माला शांति से जपने लगी और इस प्रकार वह अपने दिन व्यतीत करने लगी। The way in which sparrows expressed their sorrow when the author's grandmother died. लेखक की दादी का निधन होने पर गौरैयों ने अपना दुख किस प्रकार व्यक्त किया? तो the sparrows gathered at the veranda daily to eat the bread crumbs thrown by the grandmother. Bird chirruped all around the veranda. But the day that grandmother died, the sparrows gathered as usual, but there was no chirruping and no one ate the bread crumbs thrown by author's mother. When the corpse was carried away, they flew away quietly. दादी द्वारा फेंकी गई रोटी के टुकड़ों को चुनने के लिए गौरैयाँ रोज वहां पर आती थीं और खाती थीं जो भी दादी उन्हें देती थी। गौरैयाँ बरामदे के चारों ओर इकट्ठे हो जाया करती थीं दादी को देखकर। लेकिन जिस दिन दादी माँ की मृत्यु हुई, हमेशा की तरह गौरैयाँ बरामदे के पास तो आ गईं, लेकिन उस दिन उन्होंने कुछ भी नहीं खाया। जो रोटी के टुकड़े डाले जाते थे नहीं खाया उन्होंने। और जब लाश को ले जाया गया तो गौरैयाँ सारी वहाँ से उड़ गईं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एंड तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।